बॉलीवुड के किंग खान कहलाने वाले शाहरुख खान शनिवार को उनसठ साल के हो गए। तीन दशकों से ज़्यादा लंबे करियर में शाहरुख खान ने करिश्माई, वर्सेटैलिटी और अनफॉरगेटेबल परफॉर्मेंस से लोगों को अपना दीवाना बना लिया। 2 नवंबर 1965 को नई दिल्ली में जन्मे शाहरुख खान मिडिल क्लास फैमिली में पले बढ़े। उनके पिता ताज मोहम्मद खान स्वतंत्रता सेनानी थे और उनकी मां लतीफ फातिमा खान सामाजिक कार्यकर्ता थी। एक्टिंग में शाहरुख खान का इंटरेस्ट थिएटर परफॉर्मेंसेस और टेलीविज़न सीरियल से शुरू हुआ। उनका पहला टीवी सीरियल 1988 में आया फौजी था। उन्होंने फ़िल्म इंडस्ट्री में उन्नीस में दीवाना से आइकॉनिक डेब्यू किया। उन्नीस सौ तिरानवे में डर और बाजीगर में उनके ब्रेकआउट रोल ने विलेन और रोमांटिक लीड के तौर पर उनकी काबिलियत दिखाई। उन्नीस में आई दिलवाले दुल्हनिया ले जाएँगे की सक्सेस ने उन्हें रोमांटिक हीरो के तौर पर उनकी पहचान बनाई। इसके बाद उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। शाहरुख खान की कई फ़िल्मों ने दुनिया भर में लोगों को उनका फ़ैन बना दिया। कुछ सबसे यादगार फ़िल्मों में उन्नीस सौ अट्ठानवे की कुछ कुछ होता है 2002 की देवदास 2004 की वीर ज़ारा 2007 की चक दे इंडिया और ओम शांति ओम है। बाद की हिट फ़िल्मों में 2010 की my name is Khan 2013 की चेन्नई एक्सप्रेस 2015 की दिलवाले 2017 की रईस और 2018 की ज़ीरो शामिल है। इन फ़िल्मों ने शाहरुख खान को बॉलीवुड के दिग्गज के रूप में मजबूती दी। शाहरुख खान की 2023 में आई पठान और जवान बड़े पर्दे पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई। शाहरुख खान को पूरे करियर में कई अवार्ड मिले। इनमें 14 फिल्म फेयर अवार्ड और पद्मश्री पुरस्कार भी शामिल है। इसके अलावा उन्हें दुनिया की कई यूनिवर्सिटी से ऑनरी डॉक्टरेट की उपाधि से भी सम्मानित किया गया है। शाहरुख खान की शादी उन्नीस सौ चौरासी में गौरी खान से हुई थी। उनके तीन बच्चे हैं, आर्यन, सुहान।